दोस्तों, मैं BRIKESH MISHRA। दोस्तों, एंटीबायोटिक दो तरीके की होती है, एक होती है बैक्टीरियोस्टैटिक, एक होती है बैक्टीरियोसाइडल। बैक्टीरियोस्टैटिक क्या करती है, वो जो एंटीबायोटिक है वो बैक्टीरिया को इनहिबिट करती है, और बैक्टीरियोसाइडल क्या करती है, वो बैक्टीरिया को किल करती है। तो आज हम बात करने वाले हैं ऐसे मेडिसिन के बारे में, ऐसे ड्रग के बारे में जो बैक्टीरिया को मारती है, मतलब बैक्टीरियोसाइडल करती है। दोस्तों, बात करते हैं फ्लोरोक्विनोलोन ग्रुप के फर्स्ट जनरेशन का ड्रग OFLOXACIN के बारे में। दोस्तों, OFLOXACIN के बारे में थोड़ा संक्षेप में जान लें। ये बैक्टीरियोसाइडल है, ये long acting drug है, मतलब लॉन्ग एक्टिंग, अ, काम करती है, इसकी बायोअवेलेबिलिटी बहुत अच्छी होती है। ये बैक्टीरिया को किल करती है, कहाँ पे, इसके DNA को मार देती है। दूसरा, ये बैक्टीरिया को किल करती है, इसके वजह से इसका रेजिस्टेंस भी बहुत कम होता है। दोस्तों, बात करते हैं OFLOXACIN के बारे में, इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के बारे में, इसके डोजेस के बारे में, इसके इंडिकेशन के बारे में, मतलब ये किस किस बीमारियों में दी जाती है, और इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों, OFLOXACIN जो है वो बैक्टीरिया के DNA को बैक्टीरिया के DNA को डिस्ट्रॉय कर देती है। <clears throat> और क्या करती है ये, <clears throat> ये इसका हो गया मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। और ये जो है ये, अ, ब्लड में काफ़ी टाइम तक रहती है, इसलिए इसका जो बायोअवेलेबिलिटी रेट है वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि लॉन्ग टर्म टाइम तक ये एक्ट करती है। अब बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में, मतलब इसके बीमारी के बारे में, एक बीमारी में कौन-कौन सी बीमारी में दी जाती है। ये सबसे ज़्यादा फ़ायदा करती है gram positive और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया में, मतलब ये BROAD-SPECTRUM ANTIBIOTIC पे काम करती है। Gram positive gram negative, अ, bacteria पे काम करती है। उसमें आते हैं अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन, जिसमें साइनसाइटिस हो गया, TONSILITIS हो गया, फरेंजाइटिस हो गया, ब्रोंकाइटिस में ये बहुत अच्छा काम करती है, कम्युनिटी एक्वायर्ड निमोनिया में ये बहुत अच्छा काम करती है, प्लस ये यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन पे बहुत अच्छा काम करती है, ये, ये रीनल इन्फेक्शन पे काम करती है, पेशाब में अगर कोई, अ, इन्फेक्शन हो तो उससे बहुत अच्छा काम करती है। ये डायरिया डिसेंट्री में भी बहुत अच्छा काम करती है, और फीमेल्स में जो भी प्रॉब्लम्स होती है उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करती है। बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, तो इसके साइड इफ़ेक्ट में हेडेक हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, बाकी थोड़े मोड़े साइड इफ़ेक्ट है। ये ड्रग कोशिश करें कि डॉक्टर से कंसल्ट करके ही लें, अपने से ना लें।
दोस्तों ये है OFLOXACIN, ये इसके डोजेज जो हैं वो 200 मिलीग्राम, 400 मिलीग्राम और ये सस्पेंशन में भी अवेलेबल है, सस्पेंशन में भी अवेलेबल है और प्लस ये ड्रॉप भी है, जो कान में इन्फेक्शन होता है तो उसमें डालने के लिए भी बहुत अच्छी ड्रग है, नाक कान के लिए बहुत अच्छी ड्रग है। 200 मिलीग्राम जो है इसका ओडी डोज है, सॉरी बीडी डोज है और 400 मिलीग्राम का भी बीडी डोज है। तो दोस्तों ये है OFLOXACIN जो BROAD-SPECTRUM antibiotic है, ये GRAM POSITIVE और GRAM NEGATIVE पे काम करती है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।